देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है, अच्छा सवाल है ये, और इसमें कहा गया दो पार्टिकल है, इनको प्रोजेक्ट किया गया है ओरिजिन से, इक्वल स्पीड है और एक 30 पर है और एक 60 डिग्री पर है। चलिए एक 30 डिग्री पे फेंका गया है, स्पीड u मान लेते हैं, और एक 60 डिग्री पे फेंका गया है और इसकी स्पीड भी u है। तो सर देखिए ये एंगल 30 डिग्री है और ये एंगल भी 30 डिग्री है, राइट? ओके, अब ये आप कह सकते हैं एक A है और एक B है, तो ये आप A मान लीजिए और इसको हम B मान लेते हैं। अब आगे कह रहे हैं locus of B as seen by A। देखिए एक बात क्लियर है, दोनों का एक्सेलरेशन सेम होगा और अगर दोनों का एक्सेलरेशन सेम है तो रिलेटिव एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और अगर रिलेटिव एक्सेलरेशन नहीं है तो with respect to each other उनका जो मोशन होगा वो स्ट्रेट लाइन होगा। तो आ, ऐसे में आ, दो ऑप्शन तो हमारे पास कैंसिल हो जाते हैं। अब हमें देखना है कि जो स्ट्रेट लाइन है उसका स्लोप क्या है। तो देखिए हमें देखना है B को और A के रिस्पेक्ट में देखना है। तो A को अगर मैं रेस्ट में मान लूं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, B की वेलोसिटी निकालनी पड़ेगी विद रिस्पेक्ट टू A। तो कैसे निकालेंगे भाई, वेलोसिटी ऑफ A को तो छोड़ देते हैं, A को रेस्ट में मान लिया और B की वेलोसिटी में A की नेगेटिव वेलोसिटी ऐड कर देते हैं। ये देखिए 30 डिग्री। अब इसका और इसका जो रिजल्टेंट होगा वो डेफिनेटली B की रिलेटिव वेलोसिटी होगा। और सिमेट्री से आप देख पा रहे हैं ये एंगल 30 है और ये एंगल 30 है, तो डेफिनेटली ये एंगल 45 होने वाला है। इसका मतलब B, B का जो मोशन है वो A के रिस्पेक्ट में इस लाइन में होगा और क्लियरली इस लाइन का जो स्लोप है वो माइनस वन है, तो इसका आंसर सही होगा ए।